Good morning students, today is your GK class. Now today we are going to start chapter 10. The name of the chapter 10 is In the Park. Look at the pictures of different things you see in the park. ठीक है, आपने पार्क में बहुत सारी चीज़ें देखी होगी, यहाँ पिक्चर्स में आप देख सकते हैं। Choose the right name from the box and write it below its picture. ठीक है, पिक्चर के नीचे आपको प्लेस दी हुई है, यहाँ पर आपको इनके नेम्स लिखना है। हेल्पिंग बॉक्स भी दिया हुआ है, बट मैंने यहाँ पर नेम्स लिख दिए हैं, आपको भी इसी तरह अपनी बुक में ये कंप्लीट करना है। फर्स्ट, फर्स्ट में आपको क्या दिख रहा है, पार्क में क्या होते हैं, झूले। ठीक है, झूलों को क्या कहते हैं, स्विंग। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, स्विंग। सेकंड नंबर पर आपको किसकी पिक्चर दिख रही है, फाउंटेन। ठीक है, ये फव्वारा दिख रहा है, इसको फाउंटेन कहते हैं। तो यहाँ फाउंटेन की स्पेलिंग लिखेंगे। थर्ड पर आपको क्या दिख रही है, बैठने के लिए बेंच। तो हमने थर्ड पर लिख दिया बेंच। नंबर फोर, फोर पर आपको ये ग्रीन ग्रीन क्या दिख रही है, ग्रास। पार्क में ग्रास होती है, घास होती है, तो यहाँ लिखेंगे आप ग्रास। नंबर फाइव पर एक बड़ा सा आपको ट्री दिख रहा है, यहाँ आप लिख देंगे ट्री। यहाँ पर आपको बहुत सी तरह के कलर कलर के फूल दिख रहे हैं, तो आप यहाँ लिखेंगे फ्लावर्स। फिर यहाँ पर आपको बर्ड्स दिख रहे हैं, पक्षी, तो यहाँ पर आप क्या लिखेंगे, बर्ड्स। फिर यहाँ आपको क्या दिख रहा है, वॉकिंग पाथ है ना, अंदर जाने का रास्ता दिख रहा है, तो यहाँ पर लिखेंगे हम वॉकिंग पाथ, चलने का जो रास्ता होता है। यहाँ आपको ये बल्ब दिख रहे हैं, तो ये क्या लगी हुई है यहाँ पर, लाइट। फिर यहाँ पर आपको एक ये, अ, झूला दिख रहा है, सी सॉ। ठीक है, ये बच्चों के खेलने का होता है, इसको सी सॉ कहते हैं। दोनों साइड इस पर बैठा जाता है और फिर ऊपर नीचे इसको झूला जाता है। तो ये क्या है, सी सॉ। तो यहाँ क्या लिखेंगे आप, सी सॉ। तो ये सारे आपको यहाँ हेल्पिंग बॉक्स में दिए हुए हैं, आपको भी आपकी बुक में इस तरह से लिखना है और आपको इनकी स्पेलिंग्स लर्न करना है। ठीक है, जितने भी हमने यहाँ पर जितनी भी थिंग्स देखी पार्क में, इनकी सबकी आपको क्या करना है, स्पेलिंग्स लर्न करना है। Thank you.